नमस्कार फ्रेंड्स, मैं Dr. Ashish Sabharwal, यूरोलॉजिस्ट और men's health expert, New Delhi India से बोल रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको prostate cancer की लाइफ एक्सपेक्टेंसी के बारे में फुल डिटेल्स दूंगा। मेरे पास बहुत सारे prostate cancer के पेशेंट आते हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस पे, और जब ये पेशेंट्स आते हैं, चाहे किसी भी स्टेज पे हुए, उनका डायग्नोसिस हुआ होता है prostate cancer, तो वो मेरे से पूछते हैं, सर अब मेरी prostate cancer से डेथ तो नहीं होएगी, इस कैंसर के साथ मेरी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है? कई पेशेंट्स कहते हैं मैं अभी अपने ग्रैंड चिल्ड्रन को नहीं देख पाया हूँ, तो अब मैं ग्रैंड चिल्ड्रन को देख पाऊँगा कि नहीं देख पाऊँगा। तो उनका सबसे मेन कंसर्न होता है कि मेरे को कैंसर हो गया, मेरी कैंसर से जल्दी मौत तो नहीं होएगी। इसी क्वेश्चन को आंसर करने के लिए मैं आपको फुल डिटेल्स दूंगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि prostate cancer बाकी कैंसर से डिफरेंट है। अगर आपको गॉल ब्लैडर का कैंसर है या लंग का कैंसर है या कोलोन का कैंसर है तो उसमें डेथ बहुत जल्दी होती है। बहुत जल्दी मतलब छः महीने साल के अंदर पेशेंट की डेथ हो जाती है। लेकिन prostate cancer अलग है। Prostate cancer थोड़ा स्लो ग्रोइंग है, तो इतनी जल्दी डेथ नहीं होती। अगर आपका कैंसर बहुत एडवांस्ड भी है तो छः महीने साल में डेथ होने के चांसेस बहुत बहुत कम है। तो आपका prostate cancer कैसा है, आप दस साल जियोगे कि बीस साल जियोगे कि नॉर्मल लाइफ जियोगे कि आपकी दो साल में ही डेथ हो जाएगी, वो समझने के लिए आपको समझना चाहिए कि आपका कैंसर कौन सी स्टेज पे है और कौन से ग्रेड पे है। सबसे पहले तो जब prostate cancer डायग्नोस होता है तो उसमें हम लोग एक पेट स्कैन करते हैं। ये होल बॉडी का स्कैन होता है, PSMA पेट। एक FDG पेट होता है और एक PSMA पेट होता है। FDG पेट अलग है, वो prostate cancer के लिए नहीं होता। PSMA पेट prostate cancer के लिए होता है। तो PSMA pet scan कराना चाहिए, उससे पूरी बॉडी का स्कैनिंग हो जाती है और पता चलता है कि कैंसर जो है वो प्रोस्टेट के अंदर ही है कि प्रोस्टेट के बाहर निकल चुका है। और अगर बाहर निकला है तो फिर पेल्विक की बोन्स के अंदर ही है, पेल्विस के अंदर ही है, लिम्फ नोड्स में ही है कि बॉडी में अलग अलग जगहों पे, पेट में, चेस्ट में, ब्रेन में, स्कल में, इन सब जगहों पे भी फैल चुका है। मैंने एक पेशेंट का पेट स्कैन किया था तो उनके सिर के ऊपर एक गांठ थी, तो उसमें भी prostate cancer आ रहा था। तो कहीं पे भी prostate cancer फैल सकता है। तो हमारे को सबसे पहले पेट स्कैन करना चाहिए, उससे एग्जैक्ट स्टेजिंग पता चलेगी कि कैंसर कहाँ तक फैला है। अगर कैंसर फैला है तो उसका अलग होता है और अगर कैंसर नहीं फैला तो उसका अलग होता है। अगर आपने पेट स्कैन किया और उसमें कैंसर लोकलाइज्ड है, मतलब कि प्रोस्टेट से बाहर नहीं निकला या प्रोस्टेट से थोड़ा सा ही बाहर निकला, ऐसा नहीं कि अलग अलग टिश्यूज़ में फैल गया, तो उसको लोकलाइज्ड या लोकली एडवांस कैंसर बोलते हैं। जो लोकलाइज्ड या लोकली एडवांस कैंसर होता है उसको हम अब डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। डिफरेंट कैटेगरीज होती हैं। एक तो ऐसा कैंसर जो low risk है, मतलब ट्रीटमेंट के बाद वो पूरा क्योर हो जाएगा, आपका हंड्रेड परसेंट सर्वाइवल है। ऐसे इंसान के साथ अपनी लाइफ कंपेयर कर सकते हो जिसको कभी कैंसर हुआ ही नहीं है, क्योंकि आप प्रॉपर ट्रीटमेंट से पूरा क्योर हो जाओगे और आपको कैंसर का कोई डर नहीं है आगे की लाइफ में। तो ये वाले होते हैं low risk कैंसर्स। और लोकलाइज में ही कई होते हैं high risk cancer. High risk cancer मतलब कि आप कोई भी ट्रीटमेंट कर लो, आपको फिर कैंसर वापस आने के चांसेस होते हैं या कैंसर बॉडी में अलग जगहों पे फैलने के चांसेस होते हैं। तो लोकलाइज डिजीज में कौन से low risk cancer होते हैं, कौन से high risk cancer होते हैं, उसका हम लोग PSA और ग्लीसन से डिसाइड करते हैं।
उसके लिए एक D amico classification है। मैं आपको इस डायग्राम में D amico classification समझाऊंगा। तो हमने जो बोला कि पहले तो पेट स्कैन करो, पेट स्कैन में पता चलेगा कि ये एडवांस्ड कैंसर है जो प्रोस्टेट के बाहर निकल चुका है कि लोकलाइज्ड कैंसर है जो प्रोस्टेट के अंदर ही है। अब लोकलाइज्ड कैंसर के low risk हो सकता है, intermediate risk हो सकता है और high Risk हो सकता है। और कौन सा low risk cancer है, कौन सा high Risk है और कौन सा intermediate risk है, उसको जानने के लिए हम लोग PSA और ग्लीसन देखते हैं पेशेंट का। जो PSA होता है वो तो ब्लड टेस्ट होता है। PSA की वैल्यू ज़ीरो से लेके 2000, 3000, 5000, 10000 कहीं तक भी हो सकती है, कोई लिमिट नहीं है। और जो ग्लीसन होता है ये बायोप्सी में पता चलता है। पेशेंट का जो ग्लीसन स्कोर होता है वो 6 से लेके 10 तक कहीं पे भी हो सकता है, 6, 7, 8, 9 या 10। कभी भी ग्लीसन 6 से कम नहीं होता या 10 से ज़्यादा नहीं होता। ऐसा नहीं है किसी का ग्लीसन 15 होगा, 20 होगा। मैक्सिमम ग्लीसन जो होता है 10 होता है। जो ग्लीसन 6 होता है वो low risk cancer होता है, 7 जो होता है वो intermediate risk होता है और 8, 9 और 10 जो होते हैं वो high Risk cancer होते हैं। High Risk cancer मतलब कि हाई चांस कि वो कैंसर जो भी आप ट्रीटमेंट करोगे फेल हो जाएगा और आपको एक और ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। और दूसरी बात, ये वाले कैंसर्स आगे फैल सकते हैं, बॉडी में दूसरे पार्ट्स में फैल सकते हैं। प्रोस्टेट से बाहर निकल जाके लिम्फ नोड्स में फैल जाएंगे या लंग में, लिवर में, बोन में, सब जगह फैल जाएंगे। वो high Risk cancer होते हैं। और low risk cancer होते हैं वो प्रॉपर ट्रीटमेंट के बाद 100% क्योर हो जाते हैं। तो अगर Gleason 6 होएगा तो low risk है और 8, 9, 10 है तो high Risk है। और अगर PSA 10 से कम होता है तो उसको low risk मानते हैं, 10 से 20 होए तो उसको intermediate risk मानते हैं और मोर देन 20 जो होता है उसको high Risk मानते हैं। तो अगर आपका इस कैटेगरी में तो high Risk है, PSA 20 से ज़्यादा या Gleason 8, 9, 10। तो अब जब हम ये ब्रॉड कैटेगरी समझ गए हैं तो आप अपना कैंसर असेस करिए कि आपका लोकलाइज्ड है कि एडवांस्ड है, और अगर लोकलाइज्ड है तो फिर low risk है कि intermediate risk है कि high Risk है। अगर आपका low risk cancer है, PSA 10 से कम है या इवन 20 से कम है और ग्लीसन 6 या 7 है, तो आपके लिए बेस्ट ट्रीटमेंट है Robotic Surgery, जिसमें पूरा का पूरा प्रोस्टेट निकाल देते हैं और सारा कैंसर बाहर निकल जाता है और आप कैंसर फ्री हो जाते हैं। और low risk cancers में सर्जरी के रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे हैं, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं होती, यूरिन लीकेज के चांसेस ना के बराबर हैं और सेक्सुअल प्रॉब्लम्स भी ज़्यादा नहीं होती हैं। अगर आपका पहले इरेक्शंस नॉर्मल थी तो कुछ ही सालों में इरेक्शंस नॉर्मल हो जाती हैं। दूसरी बात, मैं हमेशा पेशेंट्स को बोलता हूँ कि dead man can not have sex. तो अगर आपकी कैंसर बढ़ जाएगा, स्प्रेड हो जाएगा, आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ ख़राब हो जाएगी, आप वैसे भी सेक्स नहीं कर पाओगे। तो आपका मेन एम होना चाहिए पहले आप कैंसर क्योर करके उसके बाद फिर आगे सेक्स के बारे में सोचिए। इरेक्शंस रिकवर भी हो जाती हैं क्योंकि हम नर्व स्पेयरिंग सर्जरी करते हैं, और अगर इरेक्शंस रिकवर ना भी हुए तो उसके भी फुल ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं है कि एक बार इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया तो आप आगे कभी सेक्स कर ही नहीं पाएंगे। ट्रीटमेंट से आप बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। अगर आपका लोकलाइज high Risk कैंसर है, मतलब कि अभी भी आपका Gleason 9 है या 10 है, लेकिन आपने पेट स्कैन कराया है, कैंसर अभी भी लोकलाइज्ड है, तो आप कुछ ही लकी पेशेंट्स में से हो जिनका कैंसर अग्रेसिव होता हुआ भी अभी तक फैला नहीं है। तो आपको इसका जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट कराना चाहिए, नहीं तो ये फैल जाएगा और उसके बाद हम कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट नहीं कर सकते जिसमें क्योर हो जाएगा। तो अगर आपका high Risk कैंसर है और पेट स्कैन में फैला नहीं है तो बेस्ट ट्रीटमेंट है इसका, सबसे पहले आप Robotic Surgery कराइए जिससे पूरा कैंसर निकलेगा, और उसके बाद अगर वापस आता है कभी भी कैंसर तो आराम से हम रेडिएशन करा सकते हैं। अगर आप डायरेक्टली रेडिएशन कराने की सोचेंगे high Risk कैंसर में तो बाद में अगर कैंसर वापस आएगा तो आपके पास सर्जरी का ऑप्शन नहीं बचता, क्योंकि रेडिएशन के बाद प्रोस्टेट पूरा अपने सराउंडिंग एरिया से सीमेंट कर जाता है, फिक्स हो जाता है और उसको निकालना बहुत मुश्किल होता है, और उसको निकालने से बहुत कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, यूरिनरी लीकेज और रेक्टल इंजरी, ब्लैडर इंजरी, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन होती हैं। तो सर्जरी के बाद रेडिएशन आसान है, लेकिन रेडिएशन के बाद सर्जरी मुश्किल है। तो इसलिए अगर आपका high Risk कैंसर है जिसमें चांसेस हैं कि आप कोई भी ट्रीटमेंट करा के वो वापस आ जाएगा, तो पहले आप डेफिनेटली सर्जरी के ऊपर जाइए, और अगर सर्जरी के बाद भी कैंसर वापस आता है और रेडिएशन की ज़रूरत पड़ती भी है तो वो आराम से हो जाए। और अगर नेक्स्ट स्टेज की हम बात करें जिसमें कैंसर आपने पेट स्कैन किया उसमें फैला हुआ है, मतलब प्रोस्टेट से बाहर निकल चुका है और लिम्फ नोड्स में आ गया है, बोन्स में आ गया है, लिवर में आ गया है, पेट में आ गया है, सब जगह आ गया है कैंसर, तो इस स्टेज में इसको स्टेज 4 डिजीज़ कहते हैं, स्टेज 4 कैंसर बोलते हैं। काफ़ी पेशेंट्स का मेरे को मैसेज आता है कि हमारे को स्टेज 4 कैंसर है, आप Robotic Surgery करके मेरा ठीक कर दो, तो वो पॉसिबल नहीं है। Robotic Surgery में प्रोस्टेट साथ के लिम्फ नोड ये सब निकलते हैं। अगर आपका कैंसर लिवर में, बोन में, ब्रेन में कहीं पे फैला हुआ है तो हम Robotic Surgery से पूरी बॉडी का कैंसर नहीं निकाल सकते। तो ऐसे स्टेज में हम Robotic Surgery नहीं करते, इसमें कोई सर्जरी का रोल नहीं है। हाँ, अगर यूरिन ब्लॉकेज है तो उसके लिए लेज़र सर्जरी करके यूरिन का पैसेज खोलते हैं, वो अलग चीज़ है। लेकिन Robotic Surgery जिसमें पूरा का पूरा प्रोस्टेट निकालते हैं वो वाला ट्रीटमेंट हम नहीं करते जब कैंसर पूरी बॉडी में फैला है। हिस्टोरिकली जो स्टडीज़ में बताया गया है कि अगर आपका कैंसर स्टेज 4 है और अग्रेसिव है तो फिर 2 साल में पेशेंट की डेथ हो जाती है। लेकिन सारे कैंसर एक जैसे नहीं होते। जब पेशेंट का स्टेज 4 डायग्नोस होता है, बहुत सारे ऐसे ट्रीटमेंट्स हैं जो अवेलेबल हैं, हार्मोन्स हैं, सुपर हार्मोन्स हैं, इसके अलावा कीमोथेरेपी है, बहुत सारी ट्रीटमेंट्स हैं और काफ़ी पेशेंट्स 2 साल से कई ज़्यादा साल तक जी सकते हैं।
जब हम ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, हार्मोन थेरेपी या कीमोथेरेपी या सुपर हार्मोन थेरेपी, तो उसके बाद PSA कम होता है और वो रिस्पॉन्स हमारे को देखना होता है कि PSA कितना कम होएगा। अगर किसी का PSA ज़्यादा कम होता है तो मतलब ट्रीटमेंट से बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है और वो दो साल से कहीं ज़्यादा साल जिएंगे, दस साल पंद्रह साल भी जी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक नॉर्मल लाइफ भी जी सकते हैं। लेकिन कई पेशेंट्स होते हैं जिनका PSA इन ट्रीटमेंट से रिस्पॉन्ड ही नहीं करता। हमने ट्रीटमेंट कराई और PSA फिर भी बढ़ते रहा। अगर PSA बढ़ते रहता है तो दैट मीन्स कि उनका बहुत अग्रेसिव कैंसर है, वो ट्रीटमेंट से रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा। और ऐसे पेशेंट्स का डेफिनेटली लाइफ स्पैन काफ़ी कम होता है, विद इन दो साल उनकी डेथ हो सकती है। आपको समझना चाहिए कि जिनका स्टेज फोर कैंसर हुआ है वो शुरू से स्टेज फोर कैंसर नहीं था, पहले उनका स्टेज वन था। आस्ते आस्ते उन्होंने उस टाइम टेस्टिंग नहीं करी, किसी ने उनको बताया नहीं टेस्टिंग करने का और वो इग्नोर करते रहे और उनका डायग्नोसिस स्टेज फोर में हुआ जब कैंसर पूरा फैल चुका है। तो इसलिए पचास साल की उम्र के बाद हर आदमी को PSA टेस्टिंग करनी चाहिए। और अगर किसी के फादर को या चाचा को या अंकल को prostate cancer है तो उनको चालीस साल के बाद PSA टेस्टिंग करनी चाहिए। और अगर PSA बढ़ा हुआ आए तो डेफिनेटली बायोप्सी करके अपना कैंसर है कि नहीं है ये डायग्नोसिस ज़रूर करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपका कोई भी स्टेज में कैंसर होए उसके क्यूरेटिव ट्रीटमेंट्स हैं, रेडिएशन है, सर्जरी है, Robotic Surgery है, कीमोथेरेपी है, हार्मोन थेरेपी है, बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हैं, डिपेंडिंग कि आपका कौन सा स्टेज है और आपके लिए कौन सा ट्रीटमेंट बेस्ट होएगा। अगर आपको भी prostate cancer डायग्नोस होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले तो देखिए कि ग्लीसन क्या है, उसके बाद उसकी प्रॉपर स्टेजिंग करिए, एमआरआई करिए, पेट स्कैन करिए, देखिए कौन सी स्टेज पे है। उसके बाद ही डिसाइड हो सकता है कि कौन सा ट्रीटमेंट होएगा और आपका रिस्पॉन्स कैसा आएगा और आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी कैसी होएगी। अगर आपको भी prostate cancer डायग्नोस हुआ है और आप मेरे से कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे को ईमेल कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा ईमेल एड्रेस और व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।